हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की अपको K12X 5G फोन में आप लोग फेस लोग को कैसे लगा सकते हो । अगर आपके पास एक OPPO K12X 5G phone है और इस phone में जो आपको face lock को लगाना है अगर आपको बार-बार pattern नहीं डालना है या बार-बार आपके phone में जो यह fingerpin lock होता है इसको नहीं डालना है pin नहीं डालना है बहुत दिक्कत हो रहे आपको बार-बार यापर pattern अगरे डालने में या finger pin डालने में आप लोग चाहते हो कि जब भी आपका face जो है आपके camera के सामने रहे front camera के सामने मतलब screen के सामने तो आपको जो lock है वो automatically खुल जाए तो यह जो easy हो सकता है बहुत सारे लोगों के लिए तो face lock जो इसी काम में आता है तो केसे आप लोग अपने इस phone में face lock को करते हैं face lock को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option मिलेगा password and biometrics का तो इस password and biometrics के option पे click करेंगे click करने के बाद add face का option आएगा add face के option पे click कर दीजे click करते आपने phone का जो भी pattern password या पीन है जो भी है उसको डाल देंगे डालने के बाद continue का option आएगा continue पर click करेंगे तो आपका front camera जो यह open हो जाएगा तो अभी क्या करने का इस front camera के बीच में आपको अपने face को डालना है तो मैं अपने face को डालके दिखा देता हो guys और यहापर face को डालते ही कुछ इ settings को आप लोग use कर सकते और face को डालती है अपका face lock set हो जाएगा अभी आपको कोई भी pattern जो है finger पी नहीं डालना है देख सकते है आप यह जो है activate हो चुका अभी face front camera के सामने होती आपका lock automatically खुल जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने oppo k12x 5G phone में आप लोग face lock लगा सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लीजे मिलतेगा लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई